प्यारे बच्चों, NCERT coaching में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कूलाम का नियम के बारे में जानेंगे। तो आइए देखते हैं कूलाम का नियम क्या है। बच्चों, सन सत्रह सौ पिचासी में एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक, जो भौतिकी वैज्ञानिक थे, उनका नाम चार्ल्स ऑगस्टिन कूलाम था। इन्होंने क्या किया, दो बिंदु आवेशों के बीच में लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का मान ज्ञात किया और एक नियम का प्रतिपादन किया, जिसे ही कूलाम का नियम कहते हैं। क्या किया था इन्होंने कि दो बिंदु आवेशों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल या फिर प्रतिकर्षण बल का मान ज्ञात किया और एक नियम का प्रतिपादन किया, जिसे ही कूलाम का नियम कहते हैं। अब देखिए, कूलाम का नियम के अंतर्गत जो डेफिनेशन बनाई उन्होंने, वो परिभाषा किस प्रकार परिभाषित किया इसे, कि इन्होंने बोला कि किन्हीं भी दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के तो समानुपाती होता है, उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती होता है तथा उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये उन्होंने नियम दिया। तो बच्चों, आपको कोई डरने की आवश्यकता नहीं है कि ये हमको याद नहीं होगा। मैंने इसको याद रख कराने का एक बेस्ट तरीका सोच लिया है। आप पहले ये वर्ड अच्छे से देख लीजिए कि एफ, एफ का बराबरी पर मान ये याद रखने के बाद आपको जरा मिनटों में याद हो जाएगा। देखिए एफ क्या है, दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल। फिर से बोलिए, एफ का मतलब दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल। Q1 और Q2 आवेशों के परिमाणों का गुणनफल। फिर से बोलिए दोनों को, एफ मतलब दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, Q1 Q2 हाँ आवेशों के परिमाणों के गुणनफल, और आर आवेशों के बीच की दूरी। तो देखिए दो पहले वर्ड जो ऊपर है हमारे, उन दोनों को गौर से देखिएगा और मैं लिख रहा हूँ क्या हो रहा है। देखिए एफ मैंने लिख दिया, मान लिया समानुपाती करके, और Q1 और Q2 लिख दिया। ये नियम ही है, पर मैं आपको याद कराने का तरीका बता रहा हूँ। देखिए क्या है, एफ का मतलब क्या हो गया, बोलिए, दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, किनके बीच, ये उन, उन करके बोल दो, उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के क्या दिख रहा है, समानुपाती होता है।
यहाँ से मैं फिर से देखिए, दो बिंदु यहाँ से देखिए, इसमें इस वर्ड को देख के बोल दीजिए या फिर एफ से बोल दीजिए। दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के क्या दिख रहा है, समानुपाती होता है। देखिए आप दिख रहा हो थोड़ा सा, देखिए कि क्या बना हमारा पहला पॉइंट कि दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के, देखो आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के कैसा है, समानुपाती होता है। और तथा साथ ही साथ जो आवेशों के बीच की दूरी है उसके वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो दोनों आ गया सही में। अब देखिए इसको आप परिभाषा के रूप में किस प्रकार सेट करेंगे, ये मैं बोला जो परिभाषा ही थी, पर वास्तव में अब आपको सही तरीके से बोलना है। देखिए बच्चों टाइम तो लगेगा, पर मेरा मकसद ये है कि आपको मैं रटवा के नहीं, समझा समझा के याद करवा के अच्छे से कंप्लीट कर लो, जिससे आपको फिजिक्स कठिन ना लगे। तो बच्चों बोलते हैं ये क्या है कि किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल का जो मान है वो उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती होता है तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार ये आपका ये आवेश है, बिंदु आवेश, यहाँ पर उनके जो परिमाण है हमने लिखा है Q1 और Q2, उनके जो बीच की दूरी है वो R मान ली है। तो इस प्रकार एक हमारा समीकरण बनता है, ये यहाँ पर है। तो अब इसको मान लीजिए हमने समीकरण नंबर एक कर लिया और समीकरण नंबर दो कर लिया है। अब दोनों को मिलाकर लिखते हैं, तो दोनों को मिलाकर लिखने पर, दोनों को जब मिलाकर लिख रहे हैं तो क्या आ रहा है देखिए, तो F समानुपाती Q1 और Q2 ऊपर आ जाएंगे और बटा में आ जाएगा आपका एक बटा आर था, तो एक बटा आर के बन गया, यहाँ पे आर आ गया। चलिए, और फिजिक्स में हम एक समानुपाती को अनुक्रमानुपाती भी बोलते हैं, है ना। और समानुपाती को फिजिक्स में हटाने के लिए हम एक नियतांक का यूज़ करते हैं। तो आइए देखते हैं नियतांक क्या रहेगा हमारा। तो एफ बराबर, ये हमारी लाइन बनी है, अभी फिर से मैं लिख रहा हूँ, पेज बदल गया इसलिए। एफ समानुपाती Q1 और Q2 बटा आर स्क्वायर. देखिए तो अब एफ इक्वल मैं मान रहा हूँ यहाँ पे एक नियतांक के और Q1 Q2 बटा आर स्क्वायर. तो यहाँ पर क्या है, के एक अनुपातिक नियतांक है जिसका मान जो रहता है वो आवेशों के बीच के माध्यम पर तथा एसआई पद्धति के हिसाब से निर्भर करता है या सीजीएस पद्धति के हिसाब से निर्भर करता है। तो बच्चों देखते हैं एसआई पद्धति में जो इस के का मान है, एसआई पद्धति में वायु या निर्वात में इस के का जो मान बनेगा, किसमें, वायु या निर्वात में के का क्या मान बना हमारा, के का जो मान रहता है एसआई पद्धति में वायु या निर्वात में वो रहता है one upon four pi epsilon. बस तो इस हिसाब से इस मान को इस मान को बिठा दीजिए यहाँ पर, बोलिए तो एफ बराबर one upon four pi epsilon into Q one बटा क्यू टू और आर स्क्वायर. ये कूलाम का नियम है, क्लियर है, यही कूलाम का नियम है। पर बट यहाँ पर वायु निर्वात के लिए अपन ने इस के का मान रख दिया तो यहाँ पर है। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, ये और इसके बाद में एक और आएगा सीजीएस पद्धति में। ये इसलिए पढ़ रही है, परीक्षा में नहीं पूछा था, परीक्षा में एक एक नंबर में इतना इतना पूछते हैं केवल सिर्फ। ये आपको आगे जाके हम कूलाम का नियम ज्ञात करेंगे गास की परमिशन के लिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है वो, तो उसमें वहाँ पर आपको ये काम आएगा, इस कारण से यहाँ पर कंप्लीट कर लीजिए इन्हें। और ये सीजीएस पद्धति में इसका जो मात्रक है, सीजीएस पद्धति में वायु या निर्वात के लिए, देखिए अलग अलग माध्यम अलग अलग मान रहता है, केवल मैं वायु या निर्वात का बता रहा हूँ ताकि वीडियो बड़ा ना हो, लंबा ना हो। बोलिए सीजीएस पद्धति में इसका जो मात्रक है वो के का जो मान बनेगा वो रहेगा एक, है ना। तो F equal one upon four pi epsilon, ये तो लिख नहीं सकते, लिखा आएगा क्या अब एक, है ना। तो एक बन गया हमारा क्यू वन और क्यू टू बटा आर स्क्वायर. नहीं सही में देखिए यहाँ पर देखिए गौर से, के का जो मान हो गया है एक, एक हो गया है, तो बचा क्या क्यू वन बटा क्यू टू और आर स्क्वायर. हम्म, चलिए तो क्या सीखा हमने, हमने सीखा कि दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती होता है। दो बार के के बोलना आपको, देखो आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के, फिर से बोलूं मैं, हाँ, आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती होता है तथा उनके बीच की दूरी के, उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अब आराम आराम से देखिएगा, अपने आप समझ में आता जाएगा। तो आप बच्चों इसको इस प्रकार नोट कर लीजिएगा।
ये आपका नोट कर लीजिएगा आप इनको, ये ना कि किन्हीं दो बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल उस का मान जो है उन आवेशों के परिमाणों के गुणनफल के समानुपाती होता है तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इस प्रकार ये नोट करने के बाद में ये आप एफ समानुपाती क्यू वन क्यू टू और ये दोनों को मिलाकर लिख देना, लिखेंगे तो ये बना क्यू वन और क्यू टू बटा आर स्क्वायर, और हमने एक नियतांक इसका यूज़ किया है, नियतांक क्या बन गया है हमारा, के बन गया है यहाँ, जहाँ के एक अनुपातिक नियतांक है जिसका मान दोनों आवेशों के बीच के माध्यम पर तथा मापन की पद्धति पर निर्भर करता है। और एसआई पद्धति में हमने इसका जो मान ज्ञात किया वो क्या किया है, एसआई पद्धति में वायु निर्वात के लिए के का जो मान होता है वो one upon four pi epsilon होता है, और एफ इक्वल इसकी जगह पर one upon four pi epsilon आ गया के की जगह पर, और ये क्यू वन और क्यू टू ऐसे जैसे ही, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं one upon four pi epsilon का जो मान होता है वो नौ नाइन इंटू दस की पावर नाइन होता है। ध्यान रखना, वो कूलाम वाला सिस्टम था उधर वो माइनस वाला, ये क्या है यहाँ पर तो इस one upon four pi epsilon का मान है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, और क्यू वन बटा क्यू टू, और सी जी एस पद्धति में हमने लास्ट में ये देखा कि के बराबरी पे एक और ये तो के बराबरी पे एक हो गया, तो यहाँ से one upon four pi epsilon तो अपना ऑटोमेटिकली हट गया, के नहीं तो क्यू वन बटा। तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में, थोड़ा वीडियो लंबा जरूर बन गया होगा, आशा करता हूँ कि थोड़ा बहुत आपको जानता नहीं तो पचास परसेंट तो समझ में आ चुका होगा। इसे नोट कर लीजिए और याद कर लीजिए। मेरा प्रयास यही रहेगा कि मैं जितना मेरे से सहयोग हो उतना मैं आपके लिए सहयोग करूँ। तो बच्चों मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।